नमस्कार दोस्तों, Katha Manch में एक बार फिर आपका स्वागत है। जातक कथाओं के विशाल भंडार से आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ सिल्वा हाथी और उसके लोभी मित्र की कथा। दोस्तों, जातक कथाएं हमें मनोरंजक तरीके से जानवरों की कहानियों के माध्यम से व्यक्ति को समाज में सफल जीवन जीने की सीख देती हैं। तो चलिए आज की कहानी हम शुरू करते हैं। किसी समय हिमालय के घने वनों में सिल्वा नाम का एक हाथी रहता था। वह बहुत ही खूबसूरत हाथी था। उसकी चमकदार आंखें और चांदी के समान श्वेत दांत मनमोहक थे। एक दिन सिल्वा ने वन में विचरण करते हुए एक व्यक्ति को विलाप करते हुए देखा। सिल्वा को उसे देखकर दया आई। वह उसकी मदद को आगे बढ़ा तो आदमी को लगा कि हाथी उसे मारने आ रहा है। आदमी को भागता देखकर सिल्वा ने उसे विश्वास दिलाया कि वह उसकी सहायता करना चाहता है। तो उस आदमी ने कहा कि वह वन में रास्ता भटक गया है और उसे बस्ती तक पहुंचने के लिए मदद की आवश्यकता है। सिल्वा बहुत ही दयालु प्रवृत्ति का हाथी था। उसने उस व्यक्ति से कहा कि ठीक है, मैं तुम्हें बस्ती तक छोड़ आऊँगा, लेकिन तुम बहुत थके हारे लग रहे हो। चलो पहले मेरे निवास चलो, वहाँ मैं आपको विभिन्न प्रकार के फल खिलाऊँगा। तुम थोड़ा आराम कर लेना और फिर मैं तुम्हें बस्ती तक छोड़ आऊँगा। उस व्यक्ति ने हाथी के घर में विभिन्न प्रकार के फलों का सेवन किया, आराम किया। उसके बाद हाथी ने अपने सूंड से उसे अपनी पीठ पर बैठाया और बस्ती के करीब ले जाकर छोड़ दिया। वह आदमी लोभी प्रवृत्ति का था, साथ ही एहसान फरामोश भी था। वह तत्काल शहर पहुंचकर एक व्यापारी से हाथी दांत का सौदा करके आ गया और कुछ ही दिनों बाद आरी आदि औजार और भोजन का प्रबंध कर निर्जन वन में सिल्वा के निवास स्थान पर पहुंच गया। व्यक्ति को देखकर सिल्वा ने उससे आने का कारण पूछा तो उस व्यक्ति ने अपनी गरीबी का राग अलापना शुरू कर दिया। भांति भांति की समस्या बताई और कहा कि मेरे पास तो खाने के दाने भी उपलब्ध नहीं है, कृपया करके ये अपना दांत मुझे दे दो जिसे मैं बेचकर कुछ समय अपने खाने पीने का प्रबंध कर लूँगा। सिल्वा हाथी दयालु प्रवृत्ति का तो था ही और उस व्यक्ति को अपना मित्र भी मान चुका था, तो उसने बहुत ही आसानी से उसे कह दिया कि ठीक है, मेरा एक दांत काट लो और इसे बेचकर अपना पेट भर लो। उस व्यक्ति ने तुरंत ही आरी से एक दांत काटा और खुशी खुशी लेकर शहर की ओर चल दिया। लालची व्यक्ति ने दांत बेचकर अच्छी खासी कीमत पाई, लेकिन उतनी कीमत पाने के बावजूद उसकी तृष्णा और बढ़ गई। उसकी नज़र में हाथी का दूसरा दांत भी था। उसने सोचा क्यों ना एक दांत और लाकर और अधिक पैसे कमाए जाएं। कुछ दिनों के बाद में वह लालची व्यक्ति पुनः सिल्वा हाथी के पास पहुंच गया और दूसरे दांत की मांग कर डाली।
उसकी याचना को देखकर सिल्वा हाथी अपने आप को रोक ना सका, वह उसे मना ना कर सका और दूसरा दांत काटने की अनुमति भी उसे दे दी। व्यक्ति बहुत खुश हुआ, दूसरा दांत काटा और लाकर शहर में बेच दिया और भी धन कमाया। लेकिन कहते हैं ना, लालच में व्यक्ति को कुछ नहीं सूझता, ना उसे अपनी रिश्तेदारी समझ में आती है, ना अपना सम्मान नज़र आता है। बस लालच उसके दिमाग में रहता है और कुछ ना कुछ पाने के लिए वह तिकड़म भिड़ाते रहता है। उसके दिमाग में एक बात और चल रही थी कि कटे हुए दांत जो अभी मसूड़ों के अंदर हैं, क्यों ना उनको भी निकाल कर बेचकर और ज़्यादा धन कमा लूँ। ऐसा सोचकर कुछ दिनों के बाद में वह व्यक्ति दोबारा सिल्वा हाथी के पास पहुँच गया। सिल्वा ने फिर पूछा कि कैसे आना हुआ, तो उस व्यक्ति ने कहा कि मेरे बच्चे भूखे मर रहे हैं, कृपया करके मुझे अपने मसूड़ों के अंदर जो दांत हैं उनको भी निकालने की अनुमति दें, जिन्हें बेचकर मैं अपने बच्चों का पेट भर सकूं। बच्चों की बात सुनकर सिल्वा अपने आप को रोक ना सका। अपनी दान परायणता के कारण उसने मसूड़ों के अंदर से भी दांत निकालने की अनुमति उस व्यक्ति को दे दी। उस व्यक्ति ने तुरंत ही आरी और दूसरे औजारों से छेद करके मसूड़ों के अंदर से दांत निकाल लिए और सिल्वा हाथी को वहीं खून से लथपथ छोड़कर चल पड़ा। खून से लथपथ, दर्द से व्याकुल कराहता सिल्वा ज़्यादा देर जीवित ना रह सका। इधर लोभी व्यक्ति जब वन की सीमा पार कर ही रहा था, तभी अचानक धरती फट पड़ी और वह व्यक्ति काल के गाल में समा गया। तभी वहाँ वास करने वाली एक यक्षिणी, जो इस मामले से वाकिफ थी, कहने लगी, मांगती है तृष्णा और और और, मिटा नहीं सकता जिसकी भूख को सारा संसार। तो दोस्तों, ये थी आज की कथा। ये कथा हमें बताती है कि मित्र रूप में किसी को स्वीकारने से पहले उसे जानना आवश्यक होता है और लालची मित्रों को पहचानना बहुत ज़रूरी है। लालच की कोई सीमा नहीं होती, इसलिए व्यक्ति को संतोष करना सीखना चाहिए।